हाई माई स्टुडेंट्स आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में डिवीजन डेस्मल नंबर का डिवीजन बताने जा रहा हूँ डेस्मल नंबर का डिवीजन तीखने के लिए आप एक वर्ड याद कर ले D for division M for multiplication sorry D for division M for move and L for left डिवीजन मूव लेफ्ट डिवीजन मूव लेफ्ट बस आप लोगों को इतना ही याद रहना है देखे कैसे होता है 2 3 5 4 5 6 divided by 100 तो यह क्या आएगा तो पहले सारे डिवीजन को आप लोग लिख ले बिना डेस्मल दिये हुए 2 3 4 2 3 4 5 6 और 1 के आगे कितने 0 यह देखे 1 2 2 0 है इसलिए 2 डिवीजन को डिवीजन पॉइंट डाल देना है एक और देखिए 9 6 4 5 8 3 divided by 1000 तो डिवीजन को लिख लेते है 9 6 4 5 8 3 और 0 को काउंट कीजिए 1 2 3 यहां पे 3 0 है इसलिए लास्ट डिवीजन से काउंट करना है और तीन डिवीजन लेफ्ट साइड मूब करना है 1 2 3 तो 4 और 5 के बीच में डाल देना है माल लिए दूसर नंबर यह है और इसमें डिवीजन करना है 10,000 से तो इस नंबर को पहले लिख ले 2 3 7 5 6 8 9 और 0 को काउंट कीजिए 1 2 3 4 चाट 0 है तो 1 2 3 4 लास्ट वन डिवीजन से स्टार्ट करना है और लेफ्ट साइड मूब करना है जितने 0 जाए उतने ही डिजिट मूब करना है 1 2 3 4 तो 7 और 5 के बीच में आएगा तो यह एंसर आ गया और भी देखिए 7 3 4 5 1 1 0 2 पान लीजिए इसमें डिवीन करना है और थो बड़े नंबर से करना है तो कैसे करेंगे पहले नंबर को लिख लेंगे 7 3 4 5 1 1 0 2 और 0 को काउंट किजिए 1 2 3 4 5 6 इसमें 6 0 जाए इसलिए 1 से डिट से स्टार्ट करना है और लेफ्ट की तरफ मूब करना है 1 2 3 4 5 6 3 और 4 के बीच में डेशनल पॉइंट फ्लेस कर देना है तो इसका से एंसर आ गया एक और देखिए मौन लेजिए ये नमबर है 9 6 2 3 divided by 1 and then 5 0s इससे इसमें डिबियन कीजिए तो पहले नमबर लिख लेना 9 6 2 3 और इसमें 0 दिखे कितने 1 2 3 4 5 1 2 3 4 बट इसमें 4 ही डिजिट है तो क्या करेंगे एक 0 डाल देना और फिर डिस्मल प्लेस करना है तो आपका एंसर ये आ गया डिस्मल पॉइंट के पर ले कुछ भी नहीं है तो हम लोग को एक 0 डाल देना उसके बाद सारा डिस्मल प्लेस कॉपी कर लेना ओके थैंक यू अधि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं